हेलो दोस्तों, welcome to Abhipedia powered by Abhimanyu IAS. My name is Rohit Midda. दोस्तों, यूपीएससी CIVIL SERVICES, जो भी कैंडिडेट्स यहां पर यूपीएससी CIVIL SERVICES का एग्जाम देते हैं वो एक एग्जाम और देते हैं, वो होता है STATE CIVIL SERVICES का एग्जाम, STATE CIVIL SERVICES का एग्जाम। तो आज के टाइम पे बहुत सारे ऐसे एस्पिरेंट्स हैं जो यूपीएससी के साथ साथ STATE CIVIL SERVICES का एग्जाम भी देते हैं। तो मैं आपको बताना चाहूंगा ABHIMANU IAS, ABHIMANU IAS पिछले 22 सालों से यूपीएससी CIVIL SERVICES की प्रिपरेशन करवा रहा है और उसके साथ साथ STATE CIVIL SERVICES की भी प्रिपरेशन करवा रहा है। तो 1500 से ज्यादा सिलेक्शन ABHIMANU IAS दे चुका है पिछले 22 सालों के अंदर, 1500 से ज्यादा सिविल सर्वेंट्स प्रोड्यूस कर चुका है। तो STATE CIVIL SERVICES का एग्जाम एग्जामिनेशन के लिए प्रिपेयर कर रहे स्टूडेंट्स के लिए एक बहुत ही अच्छी न्यूज है कि ABHIMANU IAS आपके लिए लेके आया है एक combined state civil services preparation course which will help you to crack the state civil services exam examination of any state. अगर आप किसी भी स्टेट के लिए जा रहे हैं तो ABHIMANU IAS आपके लिए एक ऐसा कोर्स लेके आ रहा है जो कि आपको हेल्प करेगा आपको स्टेट का पीसीएस क्रैक करने के लिए, आपको स्टेट का पीसीएस क्रैक करने के लिए अभिमन्यु आपकी हेल्प। तो यहाँ पे आप किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हैं, किसी भी राज्य से बिलोंग करते हैं और किसी भी दूसरे राज्य का पीसीएस अगर आप देना चाहते हैं, देखिए भारत के किसी भी राज्य का कोई भी एस्पिरेंट, भारत के किसी भी स्टेट का कोई भी एस्पिरेंट जो CIVIL SERVICES के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं भी दे सकता है। डिफरेंस क्या होता है? डिफरेंस रहता है सिर्फ स्टेट जीके का, स्टेट जीके का उस आपको उस राज्य का सिर्फ स्टेट जीके पढ़ना होता है। और दूसरा डिफरेंस रहता है कि हर स्टेट का जो एग्जामिनेशन पैटर्न है वो कुछ हद तक डिफरेंट है, यानी किसी स्टेट में पेपर कम होते हैं, किसी स्टेट में पेपर ज्यादा होते हैं, बट सिलेबस वही रहता है, सब कुछ वही रहता है, बट पेपर ऊपर नीचे हो जाते हैं, थोड़े पेपर ज्यादा देने पड़ते हैं, कम देने पड़ते हैं, तो ये थोड़ा सा डिफरेंस रहता है। और ABHIMANU IAS आपके लिए एक ऐसा कोर्स लेके आया जिसके चलते हुए आप किसी भी राज्य का पीसीएस देंगे, आपको उस स्टेट का जीके हम प्रिपेयर करवाएंगे, हम आपको उस स्टेट का जीके प्रिपेयर करवाएंगे ताकि आप अपने एग्जाम को क्रैक कर सको, आप उस लक्ष्य को प्राप्त कर सको। उसके लिए हमने एक combined state civil services examination preparation course launch किया है, जिसके बारे में मैं आपको अंत में जानकारी दूंगा। तो STATE CIVIL SERVICES की जानकारी प्राप्त करते हुए हम आगे बढ़ते हैं और बात करेंगे आज हम एक स्टेट की। मैं आपको बताऊंगा एक राज्य के पीसीएस के बारे में पूरी जानकारी दूंगा कि इस राज्य में क्या एग्जाम पैटर्न रहता है, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रहता है, क्या सिलेक्शन प्रोसेस रहेगा, क्या क्वालिफिकेशन रहती है और कैसे आप उसके लिए आगे बढ़ सकते हैं। मैं आपको हर क्लास के अंदर हर स्टेट के पीसीएस की हम बात करेंगे कि हर स्टेट के पीसीएस में क्या एग्जाम पैटर्न रहता है, मैं आपको हर स्टेट के बारे में बताऊंगा। तो आपको जुड़े रहना है हमारे साथ, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, वहां पर जाकर खुद को रजिस्टर कीजिए क्लासेस का पीडीएफ और जो जो पैटर्न है वो आपको मिलता रहे और आपको उसके अकॉर्डिंगली प्रिपेयर करते रहे। तो आज का हमारा टॉपिक है दोस्तों हिमाचल प्रदेश ADMINISTRATIVE SERVICES। आज हम बात करेंगे हिमाचल के पीसीएस की, हिमाचल प्रदेश के पीसीएस की आज हम बात करेंगे। तो चलिए बात करते हैं। देखिए बात करेंगे सबसे पहले पब्लिक सर्विस कमीशन की। पब्लिक सर्विस कमीशन जैसे कि मैंने आपको बताया था under the government of India act 1935 हर स्टेट में अपना एक पीसीएस होता, पब्लिक सर्विस कमीशन होता है, पीएससी होता है, जो कि पहले इनिशियली सात स्टेट में बनाए गए थे, उसके बाद भारत के सभी राज्यों में आफ्टर द इंडिपेंडेंस बनाया गया। तो हम बात करेंगे आज हिमाचल प्रदेश ADMINISTRATIVE SERVICES की, जो कि कंडक्ट किया जाता है Himachal Pradesh public service commission के द्वारा। अब बात करते हैं सबसे पहले Himachal Pradesh public service commission की। Himachal Pradesh public service commission जो कि 1971 में बनाया गया था, 1971 में जिसको बनाया गया था, 1971 में इसकी शुरुआत हुई थी, 1931 में, 1971 में इसकी शुरुआत हुई थी। उससे पहले हिमाचल प्रदेश एक यूटी था, ठीक है, क्योंकि 1971 में हिमाचल जो एक स्टेट बन के आ गया है, तो तब यहाँ पे एक बॉडी बनाई गई, that is Himachal Pradesh public service commission, that is under the article 318 of the constitution of India, जिसके पास पावर्स है। क्लियर? तो यहाँ पे हिमाचल प्रदेश पब्लिक सर्विस कमीशन की अगर मैं बात करूँ तो ये हर साल, हर साल हिमाचल प्रदेश CIVIL SERVICES यहाँ पर, यहाँ पर या फिर बोलते हैं Himachal Pradesh ADMINISTRATIVE SERVICES, HPAS या HAS बोल दिया जाता है, इसका एग्जाम कंडक्ट करवाता है, इसका एग्जाम कंडक्ट करवाता है। तो कितनी वैकेंसीज आती हैं हर साल, कितनी वैकेंसीज आती हैं हर साल? तो देखिए पिछले चार सालों की मैं अगर बात करूं तो 2017 में 30 वैकेंसीज आई थी, 2018 में 31 वैकेंसीज आई, 2019 में 14 वैकेंसीज आई और 2020 में 16 वैकेंसीज आई। ये नंबर ऑफ वैकेंसीज की अगर मैं बात कर रहा हूँ। हालांकि 2020 वाला जो एग्जामिनेशन प्रोसेस है वो अभी 2021 में ऑनगोइंग है, ठीक है, वो अभी चल रहा है। बट यहाँ पे आप अगला नोटिफिकेशन भी देखोगे बहुत जल्दी, तो आपको उसके लिए भी अगर आप प्रिपेयर कर रहे हैं तो आपको अपनी प्रिपरेशन को कंटिन्यू रखना है। क्लियर? आपको अपनी प्रिपरेशन को कंटिन्यू रखना है, तो बहुत जल्दी अगला भी आप देखने को देख सकेंगे इसको। आगे बात करेंगे आगे क्या प्रोसेस रहता है। सबसे पहले बात करते हैं क्वालिफिकेशन या फिर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की। तो एज लिमिट की अगर मैं बात करूं, कम से कम आपकी आयु 21 वर्ष की होनी चाहिए और मैक्सिमम आपकी आयु 35 वर्ष की होनी चाहिए। हाँ, अगर आपके पास कोई कैटेगरी है, अगर आपके पास कोई कैटेगरी है तो आपको वहां पर रिलैक्सेशन मिल जाएगा। बट ये कैटेगरी का जो वर्क तभी करेगा अगर आप हिमाचल से बिलोंग करते हो। अगर आप किसी और स्टेट से बिलोंग करते हो और आप हिमाचल का एग्जाम देना चाहते हो तो आप जनरल कैटेगरी में ही काउंट होगे, तब आप जनरल में ही काउंट होगे। एंड क्वालिफिकेशन की अगर मैं बात करूं, आपका जो क्वालिफिकेशन होना चाहिए वो होना चाहिए at least a graduation degree in any field, at least a graduation degree in any field, ये आपके पास होना चाहिए।
अब बात करेंगे सिलेक्शन प्रोसेस की या फिर एग्जाम पैटर्न की, क्या रहता है। तो देखिए यहाँ पर तीन प्रोसेस रहते हैं, तीन स्टेजेस रहते हैं। सबसे पहले प्रीलिम्स का एग्जाम होता है, उसके बाद मेंस का एग्जाम होता है और तीसरा होता है पर्सनैलिटी टेस्ट या फिर हम जिसको इंटरव्यू भी बोलते हैं। तो तीन प्रोसेस रहता है, तीन स्टेजेस यहाँ पे रहती है, प्रीलिम्स, मेंस और पर्सनैलिटी टेस्ट। तो देखते हैं प्रीलिम्स का पैटर्न क्या है। तो प्रीलिम्स का पैटर्न बाकी स्टेट के जैसा ही है लगभग। तो इसमें दो पेपर होते हैं, एक जनरल स्टडीज का पेपर होगा और एक सी सेट का पेपर होगा। C SAT that is aptitude test जिसको हम बोलते हैं CIVIL SERVICES एप्टीट्यूड टेस्ट। तो यहाँ पर सिर्फ एप्टीट्यूड टेस्ट उसको बोल दिया जाता है। दो पेपर होंगे, सौ सौ क्वेश्चन दोनों में आएंगे, दोनों में हंड्रेड हंड्रेड क्वेश्चन आएंगे, दो सौ दो सौ नंबर के दोनों होने वाले हैं, दो सौ दो सौ नंबर के दोनों रहेंगे। ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस यहाँ पे पूछे जाएंगे, ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस यहाँ पे पूछे जाएंगे, दो सौ नंबर का दोनों पे, दो सौ दो सौ नंबर के दोनों पेपर होंगे, ठीक है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो जनरल स्टडीज का पेपर और उसके साथ साथ एप्टीट्यूड का पेपर। देखिए जो प्रीलिम्स है, प्रीलिम्स सिर्फ स्क्रीनिंग के लिए होता है, यानी कि प्रीलिम्स जो है ये आपको सिर्फ मेंस तक लेके जाएगा। प्रीलिम्स क्रैक करके आप सिर्फ मेंस तक एलिजिबल हो। प्रीलिम्स के जो मार्क्स है वो फाइनल सिलेक्शन में काउंट नहीं होते। प्रीलिम्स आपको कहाँ लेके जाता है, मेंस तक लेके जाता है कि आप मेंस लिख सकते हो अगर आप प्रीलिम्स को क्रैक करोगे तो। बट फाइनल सिलेक्शन में प्रीलिम्स का कोई रोल नहीं है, यानी कि इसके मार्क्स काउंट नहीं होते, इसके मार्क्स काउंट नहीं होते, बट इसके मार्क्स आपको एलिजिबल करेंगे मेंस देने के लिए, ठीक है। तो मेंस का कट ऑफ, सॉरी प्रीलिम्स का कट ऑफ आपको मेंस तक लेके जाएगा अगर आप उसको क्रैक करते हो। अब प्रीलिम्स में भी अगर मैं बात करूं, जो एप्टीट्यूड वाला टेस्ट है इसमें आपको कम से कम तैंतीस प्रतिशत नंबर लेके आने हैं। ये तैंतीस प्रतिशत नंबर आप लेके जाओगे क्योंकि ये सिर्फ क्वालिफाइंग नेचर में है, ये सिर्फ क्वालिफाइंग है, इसके मार्क्स भी आपको मेंस तक नहीं लेके जाएंगे। इसमें आपको सिर्फ तैंतीस परसेंट स्कोर कर लेना है, वो सफिशिएंट रहेगा, ठीक है, वो सफिशिएंट रहेगा। आपको ज्यादा से ज्यादा स्कोर करना है ताकि आप मेंस के लिए एलिजिबल हो पाओ, वो होगा जनरल स्टडीज के पेपर में, वो होगा जीएस के पेपर में आपको ज्यादा से ज्यादा स्कोर करना है। दोनों पेपर का ड्यूरेशन दो दो घंटे का रहेगा, टू आवर्स फॉर ईच, दो दो घंटे का दोनों पेपर्स का ड्यूरेशन रहता है, ये आपको ध्यान में रखना है। दोनों पेपर एक ही दिन कंडक्ट करवाए जाते हैं, दोनों पेपर एक ही दिन कंडक्ट करवाए जाते हैं और एस्पिरेंट को दोनों पेपर्स देना जरूरी होता है। ऐसा नहीं है कि आप एक पेपर दे दो, आपको दोनों पेपर देना जरूरी है, तभी आप आगे प्रोसेस में बढ़ पाएंगे, तभी आप आगे प्रोसेस में जा पाएंगे। तो प्रीलिम्स के एग्जाम के लिए आपको एलिजिबल होना है और आपको एग्जाम देना है, और मेंस के लिए बीस ट्वेंटी मल्टीप्लाई बाय ट्वेंटी स्टूडेंट्स जो है वो सेलेक्ट किए जाते हैं, यानी कि अगर तीस वैकेंसीज हैं तो छह सौ एस्पिरेंट्स जो हैं वो मेंस देंगे, सिक्स हंड्रेड जो एस्पिरेंट्स हैं वो मेंस लिखेंगे। इतना आपको ध्यान में रखना है, तो उसी हिसाब से कट ऑफ जाएगी। वो डिपेंड करते हैं कि कितने बच्चों ने फॉर्म भरा हुआ है, ठीक है, उस हिसाब से यहाँ पे कट ऑफ निकल के आ जाती है। इन बातों का आपको ध्यान रख लेना है। चलिए आगे बढ़ेंगे, आगे बात करते हैं। तो ये सारी चीजें आपको क्लियर हो रही होगी।
ठीक है, ये सारी चीज़ आप देख सकते हो। तो मैं जैसे कि मैंने बताया कि प्रीलिम्स का एग्जाम है, इसमें दो पेपर हैं। तो देखिए जो भी आपका पेपर होगा उसमें नेगेटिव मार्किंग भी होने वाली है। तो नेगेटिव मार्किंग कितनी रहती है, one by third, one by third. किसी स्टेट में वन बाय फोर्थ भी होता है, किसी स्टेट में वन बाय फोर्थ भी होता है, बट यहाँ पे रहेगा वन बाय थर्ड। ये आपको ध्यान में रख लेना है, ठीक है। जो ऑप्शन आप सेलेक्ट करोगे उसी से हिसाब से अगर वो सही हुआ तो सही नंबर, गलत हुआ तो दूसरे क्वेश्चन में से ही वन बाय थर्ड माइनस हो जाएगा, ठीक है। ये आपको ध्यान में रख लेना है। और, और बात करूं, जिस क्वेश्चन को आपको अटेम्प्ट नहीं किया उससे कोई छेड़खानी नहीं होगी, उसके मार्क्स आपके काउंट ही नहीं होंगे, उसमें कोई नेगेटिव नहीं होगा। एंड 33% नंबर आपको एप्टीट्यूड टेस्ट में एटलीस्ट लेके आने हैं, ठीक है। 33% नंबर आपको एटलीस्ट लेके आने हैं। अब बात करेंगे मेंस की, तो जो स्टूडेंट्स प्रीलिम्स को क्रैक करेंगे वो मेंस के लिए एलिजिबल होंगे। मेंस की अगर मैं बात करूं तो मेंस में 8 पेपर होते हैं, मेंस में 8 पेपर होते हैं। अब 8 पेपर की बात करूं तो सबसे पहले पेपर 1 इंग्लिश का होता है 100 मार्क्स का, उसके बाद पेपर 2 हिंदी का होता है 100 मार्क्स का, पेपर 3 एसे का होता है 100 मार्क्स का, उसके बाद जीएस के 3 पेपर होते हैं दो सौ दो सौ नंबर के, जीएस के 3 पेपर होंगे आपके, और उसके बाद ऑप्शनल के 2 पेपर होंगे आपके 100 100 मार्क्स के। एक ऑप्शनल आपको चूज कर लेना है, उसके 2 पेपर आपको देने होंगे, तो 100 100 मार्क का आपका, आपका ऑप्शनल रहता है। तो टोटल 8 पेपर आपके होते हैं। बट 8 पेपर आप देख रहे हैं तो आप देख रहे हैं 300 नंबर ये हो गया, 600 ये हो गया, 900 और 200 1100 बनता है, ठीक है। तो यहाँ पे टोटल मार्क्स 900 क्यों लिखा है? क्योंकि जो इंग्लिश और हिंदी लैंग्वेज के पेपर हैं ये सिर्फ क्वालिफाइंग है, ये सिर्फ क्वालिफाइंग है, इसके मार्क्स काउंट नहीं होते, इसके मार्क्स काउंट नहीं होते। तो आप देख सकते हो 100 और 600 ये 700 और 200 900 नंबर का आपका मेंस का एग्जाम होता है, 900 नंबर का, क्योंकि इंग्लिश और हिंदी सिर्फ क्वालिफाइंग नेचर्स में, आपको सिर्फ क्वालिफाइंग करनी है, मिनिमम कट ऑफ आपको क्रैक करनी है, मिनिमम कट ऑफ आपको क्रैक करनी है। ऑप्शनल आपको बड़ा वाइसली चूज करना पड़ेगा, ठीक है। मैं रेकमेंड करूंगा कि आप वो ऑप्शनल चूज करें जो आपने पहले अपनी, अ, स्टडी में या अपनी क्वालिफिकेशन में पढ़ा हुआ है, ऐसा सब्जेक्ट आप चूज करें क्योंकि आपको उसकी नॉलेज होगी और वो आपको हेल्प करेगा, क्योंकि ऑप्शनल का नॉलेज यहाँ पे बहुत अच्छे लेवल पे हेल्प करता है, वो आपको होना चाहिए। तो ये 8 पेपर यहाँ पे कंडक्ट होते हैं, इस बात का ध्यान आपको रख लेना है। इंग्लिश और हिंदी ये क्वालिफाइंग नेचर में है, ये क्वालिफाइंग नेचर में है, इसमें आपको कम से कम 40% मार्क्स लेके आने, 40% मार्क्स आप लेके आओगे तो आप आगे इस, आगे फर्दर एलिजिबल हैं। उसके बाद आपका फाइनल जो मार्क्स आते हैं बाकी के पेपर्स में से, 6 पेपर में से, वो 6 पेपर्स में से आप कितना मार्क्स स्कोर करते हो तो कट ऑफ बनेगी, उस हिसाब से आप आगे फर्दर इंटरव्यू प्रोसेस के लिए जाओगे या फिर पर्सनालिटी टेस्ट के लिए जाओगे। क्लियर? तो ऑप्शनल आपको देखना है। ऑप्शनल आप, ऑप्शनल में आपके पास कौन-कौन से ऑप्शंस हैं, तो ये आपके पास ऑप्शंस हैं जिनमें से आपको ऑप्शनल चूज कर लेना है। आप देख सकते हो हिस्ट्री हो गया, political science and international relation, IR, mathematics, stats, eco, commerce and accountancy, chemistry, botany, zoology, philosophy, कुछ भी आप ऑप्शनल इनमें से चूज कर सकते हो। ये आपके पास ऑप्शनल की चॉइस रहती है, आपको इसमें से ऑप्शनल चूज कर लेना है। उसके बाद जो एस्पिरेंट्स मेंस का एग्जाम क्रैक करेंगे उनके लिए आता है पर्सनैलिटी टेस्ट या इंटरव्यू। तो 900 नंबर का आपका क्या था मेंस, 150 नंबर का आपका क्या है पर्सनैलिटी टेस्ट। तो फाइनल सिलेक्शन जो होता है वो होता है 1050 में से, वो रहता है 1050 में से आपका फाइनल सिलेक्शन होगा। ये फाइनल सिलेक्शन उन्हीं कैंडिडेट्स का होगा जिन्होंने मेंस में या इंटरव्यू में अच्छे मार्क्स हासिल किए होंगे, पर्सनैलिटी टेस्ट या इंटरव्यू में अच्छा मार्क्स जिन्होंने हासिल किए होंगे। तो दोस्तों ये हमने कंप्लीट जानकारी प्राप्त की है किसकी, हिमाचल प्रदेश ADMINISTRATIVE SERVICES EXAM की, hppsc के द्वारा कंडक्ट किया जाता है, हरियाणा और sorry Himachal public service commission के द्वारा इसको कंडक्ट किया जाता है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत सारे अदर स्टेट्स के कैंडिडेट्स भी इस एग्जाम, इस एग्जाम को लिखते हैं, वो भी इस स्टेट का एग्जाम देते हैं। आपको इस बात का ध्यान रख लेना है। तो जैसे कि मैंने पहले ही बताया, ABHIMANU IAS आपके लिए लेके आया है एक combined state civil services exam preparation course, जो कि आपको डेफिनेटली हेल्प करेगा किसी भी स्टेट का एग्जाम, किसी भी स्टेट का CIVIL SERVICES EXAM क्रैक करने के लिए, क्योंकि हमने टॉप रैंकर्स प्रोड्यूस किए हैं, number 1 number 2 state civil services में हम प्रोड्यूस कर चुके हैं। तो हम आपकी हेल्प करने के लिए आपके लिए लेके आए ये कोर्स, जो कि आपको यहाँ पे टोटली हेल्प करेगा। Clear, that will help you to crack the exam of state civil services. देखिए यहाँ पर एक और चॉइस भी हम आपको देते हैं, ठीक है। अगर आप इस साल का पीसीएस दे रहे हैं या इस साल का हिमाचल का एग्जाम दे रहे हैं, एचएस का एग्जाम दे रहे हैं, तो आपने ऑलरेडी प्रिपरेशन कर रखी है, बट आपका एक या दो सब्जेक्ट वीक है, आपका कोई सब्जेक्ट वीक है, ठीक है, तो हमारे पास एक और बेटर ऑप्शन रहता है, वो रहता है module wise courses. Module wise courses मतलब माइक्रो कोर्सेज, यानी कि अगर आप प्रिपरेशन पहले से कर रहे हैं बट आपका एक या दो सब्जेक्ट वीक है, तो there is a option with the Abhimanyu कि आप चाहो तो एक या दो सब्जेक्ट भी ले सकते हो जिसमें आप वीक हो। आप चाहो तो पूरा कोर्स ना लेते हुए, ठीक है, because you want to prepare for the one subject, why to pay for the full course. तो आपको फुल कोर्स पे पे नहीं करना है, आप वो पर्टिकुलर सब्जेक्ट भी चूज कर सकते हैं। तो ऐसा ऑप्शन भी अभिमन्यु आपके लिए लेके आया है ताकि आपकी जो हेल्प हम टोटली वे में कर सकें, आपकी हेल्प हम कर सकें। तो ये जो कोर्स है ये 6 महीने का एक्चुअल जो कंप्लीट कोर्स हमारा रहेगा, कंप्लीट STATE CIVIL SERVICES का प्रिपरेशन कोर्स रहेगा, जिसमें आपको जीएस की अगर मैं बात करूं और सीसेट की अगर मैं बात करूं, पूरा का पूरा कवर कराया जाएगा प्री से लेकर मेंस लेवल तक। तो ये 6 महीने का आपका कोर्स रहेगा, 6 मंथ का आपका कोर्स रहेगा। 6 महीने में कंप्लीट प्रिपरेशन आपको प्रीलिम्स और मेंस की करवा दी जाएगी। एंड कोर्स का आपका वैलिडिटी 2 साल का रहेगा। टोटल ओवरऑल वैलिडिटी की आप लेक्चर दोबारा देखना चाहते हैं या सब कुछ करना चाहते हैं कि आपने एक स्टेट का पेपर दिया था, दूसरी स्टेट का बाद में आ जाता है, आपको लेक्चर्स दोबारा देखने हैं, प्रिपरेशन रिवीजन करना है, तो आप 2 साल तक इन वीडियोस को रिपीट पे देख सकते हैं। और सबसे बेटर चीज़ जो हम आपके लिए लेके आए हैं कि ऐसा बाउंडेशन नहीं है कि आपको पहले फीस देनी है, हम आपके लिए लेके आए हैं 20 डेज़ का फ्री ट्रायल। तो आज ही अपना ट्रायल ज्वाइन कीजिए, आज ही अपना ट्रायल बुक कीजिए, इसका लिंक नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और एक और बड़ी खुशखबरी अभिमन्यु आपके लिए लेके आया है, वो है कि एक पूरा का पूरा टॉपिक या सब्जेक्ट हम आपको फ्री में भी पढ़ा रहे हैं।
उसके डेमो लेक्चर्स आपको मिल जाएंगे, that is on the demo module course of modern history. Modern history पूरा का पूरा हम आपको फ्री पढ़ा रहे हैं, ठीक है। अगर आप प्रिपेयर कर रहे हो और मॉडर्न हिस्ट्री आपका वीक है, आप प्रिपरेशन करना चाहते हो, तो आप मॉडर्न हिस्ट्री को पूरा फ्री में कवर अप कर सकते हो। इसकी क्लासेस रोज सुबह होती है हमारे यूट्यूब चैनल पे, और इसकी पीडीएफ लेने के लिए और इस डेमो को पूरा प्रॉपरली वे में ज्वाइन करने के लिए और प्रीवियस क्लासेस भी देखने के लिए आप नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक में जाकर खुद को रजिस्टर करवा सकते हैं, डेमो मॉड्यूल अपना बुक कर सकते हैं। तो मॉडर्न हिस्ट्री का हमारा डेमो मॉड्यूल ऑनगोइंग है, ये चल रहा है। तो वो एस्पिरेंट्स जो आगे जाके टॉपर लीग्स को ज्वाइन करना चाहते हैं, अपना करियर बनाना चाहते हैं in the state civil services examination, तो उनके लिए ये परफेक्ट कोर्स है जो कि आपको टोटली हेल्प करेगा किसी भी स्टेट का पीसीएस क्रैक करने के लिए। चाहे मैं बात करूं अरुणाचल प्रदेश से लेके गुजरात तक की, जम्मू एंड कश्मीर से लेके मैं बात करूं तमिलनाडु की, हर स्टेट का पीसीएस यहाँ पे क्रैक किया जाएगा, क्रैक आपको करवाया जाएगा। डिफरेंस मैंने आपको बताया कि एग्जाम पैटर्न थोड़ा बहुत चेंज होता है और स्टेट का जीके आपको एक्स्ट्रा पढ़ना होता है। तो जब भी नोटिफिकेशन आएगा हम आपको स्टेट का जीके भी पढ़ाएंगे। तो चलिए आज के इस क्लास के अंदर मैंने आपको डिटेल में बताया hpas के बारे में। अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हैं तो कोर्सेज को चेकआउट करना ना भूलिएगा, जिसका लिंक नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। And for the more updates don't forget to subscribe our YouTube channel and don't forget to press the bell icon. तो मिलेंगे अगले स्टेट के साथ, आज के लिए इतना ही। It's all for today, thank you so much.